मेरे ख्याल से डेढ़ साल होल्ड करेगी, आ, इसके लिए भी किसान एग्री नहीं है। और मैं खुद जा रहा हूं 26 जनवरी को किसान रैली में, और अभी मेरी वहीं से बात हो रही थी, उनके साथ ही बात हो रही थी, पुलिस प्रशासन के साथ उनकी मीटिंगें चल रही है। इस समय देश के लोगों ने, मैं किसान नहीं कहूंगा क्योंकि उसमें सिर्फ किसान शामिल नहीं है, मैं भी शामिल हूं, तो देश के लोगों की ये जो भूमिका है उसकी हम उसका हम स्वागत करते हैं। जब तक ये तीनों कानून वापस नहीं लिए जाते, होल्ड करना या उसमें अमेंड करना ये हमारी मांग है ही नहीं, किसानों की मांग नहीं है, देश के लोगों की मांग नहीं है। तो तब जब तक ये पूरे तीनों कानून वापस नहीं लिए जाते, इसको बर्खास्त नहीं किया जाता, ये आंदोलन चलता रहेगा और ये आंदोलन और भी बढ़ता रहेगा। ये हमारी जो सब भूमिका है वो यहाँ पर है। और प्रधानमंत्री ऑफिस हो या पार्लियामेंट हो, इनको जनता के सामने झुकना ही पड़ेगा, क्योंकि आज देश के लोग एक एक हो रहे हैं और अपने हक और अधिकार के लिए मांग कर रहे हैं। तो ये जो कह रहे हैं कि डेढ़ साल तक हम कुछ नहीं करेंगे, सुप्रीम कोर्ट का आप देखिए डिसीजन, उन्होंने एक कमेटी बिठाई जिन्होंने ऑलरेडी इसका समर्थन किया हुआ है कि किसान बिल तो बहुत अच्छा है, किसानों के समर्थन का है, जिनकी ये भूमिका है, ऐसे लोगों को कमेटी के ऊपर नियुक्त किया गया है। ऑब्वियसली ये रिजल्ट क्या देगी, ये कंक्लूजन क्या देगी कि किसान बिल लागू होना चाहिए। तो चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या पार्लियामेंट हो, ये जब तक किसान बिल पूरी तरह से खारिज नहीं होता तब तक ये आंदोलन चलता रहेगा। देखिए आज ये जो देश है ना, ये ये एक ऐसे मुकाम पर आया है कि अगर हमने थोड़ा ढील दे दिया तो ये फैसिज्म की ओर चला जाएगा, एक अधिकारशाही की ओर चला जाएगा। पार्लियामेंट में आपके 547 पार्लियामेंट के मेंबर ऑफ एमपी में से सिर्फ एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो पीएम बना हुआ है उसी को महत्व दिया जा रहा है, बाकी किसी ये ये जो कानून बनाया गया है किसान बिल, ये कानून बनाने का अधिकार स्टेट्स का है, स्टेट को पूछा नहीं गया तो स्टेट खत्म हो गए। स्टेट के चुने हुए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहाँ है, उनका उनका वॉइस कहाँ है? इस कानून के पीछे कितने स्टेट के कितने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने साइन किया हुआ है? तो ये सारा फैसिज्म की ओर देश जा रहा है और ये ये एक रस्सीखेच चल रही है। या तो अगर देश के लोग जीते तो डेमोक्रेसी, जो हार्ड अर्न डेमोक्रेसी है, जो इतने संघर्षों के बाद इस देश को लोकतंत्र मिला है, बाबा साहब ने संविधान दिया है, तो या तो संविधान रहेगा, अगर देश के लोग अपने हक और अधिकार के लिए इस आंदोलन को टिका पाए, इसको सफलता हासिल कर पाए, तो डेमोक्रेसी बचेगी। अगर ये आंदोलन सफल नहीं हो पाया तो इस देश में फिर से एक अधिकारशाही आ जाएगी, फैसिज्म आ जाएगा और जियो के हाथ में, अंबानीज, अडानीज, इनके हाथ में ये देश चला जाएगा। तो ये एक रस्सी खेस चल रही है और ऐसे मुकाम पर है कि अगर हमने थोड़ी सी भी ढिलाई यहाँ पर बरती तो ये देश पूरा का पूरा पूंजीपतियों के हाथ चला जाएगा, ब्राह्मणवादों के हाथ में ये देश चला जाएगा। और हमारे पूर्वजों ने, हमारे इससे पहले के जो लोग थे जिन्होंने देश के आज़ादी के लिए योगदान दिया, संविधान बनाने के लिए बाबा साहब ने इस देश को वर्ल्ड का बेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन दिया, ये अब उनकी लड़ाई यहाँ पर चल रही है। और मुझे पूरी उम्मीद है, जिस तरह का माहौल मैंने किसान आंदोलन में देखा कि इस बार देश का पार्लियामेंट या संसद या एक अधिकार नहीं जीतेगा, देश के लोग जीतेंगे, ये मुझे पूरी उम्मीद है।